सभी प्यारे बच्चों को नमस्कार। तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ मस्त जबरदस्त होंगे। पांच मिनट की सीरीज में आज जानेंगे यूपी पुलिस के बारे में। तो यूपी पुलिस का मोटो क्या है, यूपी पुलिस कब बना प्यारे बच्चों, यूपी पुलिस के अन्य जो आपके अधिकारी होते हैं उनकी रैंकिंग क्या होती है, वो सभी चीजें जो एग्जाम में आपसे पूछी जाती हैं, पिछली बार भी प्रश्न बने थे, तो उन चीजों को पांच मिनट के अंदर कवर करने का प्रयास करते हैं। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। उत्तर प्रदेश पुलिस का उद्देश्य क्या है, मोटो क्या है बेटा, लोगों मतलब आपका जो उद्देश्य होता है ना, आदर्श वाक्य भी बोलते हैं, सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा, your protection our pledge. ठीक है जी, ये उत्तर प्रदेश पुलिस का बच्चों आदर्श वाक्य है। प्यारे बच्चों, उत्तर प्रदेश पुलिस का जो ध्वज है, ठीक है ना, उसमें कौन कौन से रंग होते हैं, तो एक नीला और एक लाल। तो याद रखिएगा ये प्रश्न भी बन चुका है, नीला और लाल रंग होता है, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश पुलिस के लोगों में एक तो प्यारे बच्चों सारनाथ का अशोक स्तंभ है, और प्यारे बच्चों आपका यहां देखोगे रूमी दरवाजे से ली गई मछली भी है। तो रूमी दरवाजा जो लखनऊ में है, रूमी दरवाजा, यहां से ली गई प्यारे बच्चों दो मछलियां आपको दिखाई देती हैं उत्तर प्रदेश के लोगों में, तो ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आगे बात करें प्यारे बच्चों, उत्तर प्रदेश पुलिस की जो स्थापना हुई थी वो अठारह में हुई थी। किस अधिनियम के तहत हुई थी? तो बच्चों पुलिस अधिनियम अठारह सौ इकसठ के तहत हुई थी। तो एग्जाम में यह भी पूछ लेगा किस अधिनियम के तहत उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना कब हुई, तो अधिनियम एक्ट आया था कानून अठारह सौ इकसठ में और स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरसठ में। एक प्रश्न यह भी बन चुका है अब से पहले कि उत्तर प्रदेश पुलिस अधिनियम बच्चों जो आया था अठारह सौ इकसठ, इसमें कितनी धाराएं थी? तो इसमें धाराएं जो थी प्यारे बच्चों वो सैंतालीस थी, सैंतालीस धाराएं थी कुल मिलाकर टोटल। बच्चों उत्तर प्रदेश पुलिस का हेडक्वार्टर कहां है, यह भी प्रश्न बन चुका है। ये लखनऊ के अंदर है, अभी प्रेजेंट में कहां पर? सिग्नेचर बिल्डिंग में, सिग्नेचर बिल्डिंग के अंदर है बच्चों, याद रखिएगा सिग्नेचर बिल्डिंग लखनऊ के अंदर है, बड़ा महत्वपूर्ण है, गोमती नगर के अंदर। तो ये उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय हेडक्वार्टर है प्रेजेंट में। आगे बात करेंगे उत्तर प्रदेश में जो रैंक होती है अलग अलग और उनका इनसिग्मा जो होता है प्यारे बच्चों आपका इन, इंसिग्निया, ठीक है ना, इसे बोलते हैं, मतलब आपका जो फीत वगैरह मिलती है, स्टार किसे कौन सी मिलती है, क्या रैंक होती है, सबसे निचली रैंक कौन सी है, शॉर्ट फॉर्म क्या है इनका। तो कांस्टेबल सबसे निचली रैंक होती है, इसे प्यारे बच्चों आप कांस्टेबल ही कहते हैं, सिंपल भाषा में सिपाही कह देते हैं, और इसे कोई केवल फीत मिलती है सिंपल, इसे कोई इस पर स्टार वगैरह कुछ नहीं होता। बच्चों कांस्टेबल से ऊपर होता है आपका हेड कांस्टेबल, तो हेड कांस्टेबल को एचसी कहते हैं, और इसके ऊपर ये आपको देखने को मिलता है इसकी फीत पर, यानी कि रेड कलर की पट्टी। फिर होता है इसके ऊपर प्यारे बच्चों असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, जिसे एएसआई कहा जाता है। इसकी दो यहां पर बेटा आपकी दो पट्टियां होती हैं और एक स्टार होता है बच्चों। फिर आता है इसके ऊपर सब इंस्पेक्टर, जिसे हम एसआई कहते हैं, तो एसआई के दो स्टार होते हैं और प्यारे बच्चों आपका यहां पर दो पट्टियां होती हैं, ठीक है जी, लाल और नीले रंग की।
आगे बात करें, पांचवी जो रैंक होती है फिर इंस्पेक्टर की होती है। तो इंस्पेक्टर बेसिकली थाने के ऊपर होता है, हेड होता है थाने का एक तरीके से। तीन स्टार होते हैं और प्यारे बच्चों आपका यानी कि दो पट्टियां होती हैं। कुछ जगह पर क्या होता है, राज्य के अंदर एक विभाग द्वारा एक और पोस्ट होती है जिसे कई बार एसएचओ कहा जाता है, एसएचओ। तो जो बड़े थाने होते हैं वहां एसएचओ होता है। तो एसएचओ प्यारे बच्चों स्टेशन हाउस ऑफिसर इसका फुल फॉर्म होता है। क्या होता है? Station house, station house officer. तो स्टेशन हाउस ऑफिसर जो है बेटा आपका, यानी कि ये इंस्पेक्टर के ऊपर होता है बड़े थानों के अंदर। ये रैंक नहीं है कोई वैसे स्पेशल, लेकिन विभाग द्वारा इसे इंस्पेक्टर के ऊपर माना जाता है, ठीक है। बाकी इसका जो बाकी चीजें होती हैं, जो सिंबल वगैरह, वो यानी कि आपका फीत वगैरह, वो सेम इंस्पेक्टर जैसी होती है। प्यारे बच्चों इसके ऊपर होता है deputy superintendent of police, deputy superintendent of police प्यारे बच्चों जिसे डीएसपी कहते हैं। तो डीएसपी जो होता है प्यारे बच्चों इसके पास स्टार बदल जाते हैं और तीन स्टार होते हैं और स्टार इसके साइज में बड़े होते हैं। तो याद रखोगे इतनी बात। डीएसपी जो होता है प्यारे बच्चों इसे कई बार सीओ भी कहा जाता है, सीओ, ठीक है जी। तो याद रखिएगा सीओ जो होता है प्यारे बच्चों, ठीक है ना, वो होता है आपका यानी कि ये। आगे बात करें बच्चों additional superintendent of police, additional superintendent of police जिसे एएसपी कहा जाता है, इस पे अशोक चक्र आपको देखने को मिलता है। अशोक चक्र नहीं बच्चों, भारत का अशोक स्तंभ, ठीक है ना, चक्र बोल दिए हम गलती से, तो उसे करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है जी। इसके बाद प्यारे बच्चों आगे बात की जाए तो बच्चों ये जो होता है आपका superintendent of police, superintendent of police SP, SP के पास बच्चों एक तो आपका ये अशोक स्तंभ है, एक स्टार होता है और ये आईपीएस होते हैं आपके। ये बच्चों एसपी जो होते हैं छोटे जिले के अंदर, बच्चों छोटे जो जिले होते हैं उनमें सर्वोच्च पुलिस अधिकारी होता है, और जो बड़े जिले होते हैं सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बच्चों आपका एसएसपी होता है। तो एसएसपी जो होता है वो बड़े जिलों के अंदर होता है। अभी यूपी पुलिस में एक प्रश्न बना था प्यारे बच्चों आपका कि जो कमिश्नरेट नहीं है, उत्तर प्रदेश में सात कमिश्नरी हैं, कमिश्नरी को छोड़कर जिले के अंदर सबसे ऊंचा अधिकारी कौन सा होता है पुलिस का? तो प्यारे बच्चों वो एसपी या फिर एसएसपी होता है। तो छोटे जिले होते हैं वहां एसपी, और जहां बड़े जिले होते हैं वहां पर बेटा एसएसपी होता है। फिर इसके ऊपर होता है deputy inspector general of police जिसे डीआईजीपी कहा जाता है। यहां अशोक स्तंभ आपको देखने को मिलेगा, तीन स्टार होते हैं इस तरीके से आप देख सकते हैं, यहां अशोक चक्र और प्यारे बच्चों दो स्टार हो जाते हैं एसएसपी के। तो एसपी के ऊपर होता है एसएसपी। जो बड़े जिले होते हैं वहां का अधिकारी मान लो आप पुलिस का सबसे ऊंचा इसे, ठीक है। आगे बात करें प्यारे बच्चों, नेक्स्ट होता है इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जिसे आईजीपी या आईजी कहते हैं।
जो कमिश्नरी होती है आपकी, क्या होती है बेटा? कमिश्नरी। जैसे आपका नोएडा क्या है? कमिश्नरी है। तो बच्चों कमिश्नरी के अंदर जो सबसे ऊंचा अधिकारी पुलिस अधिकारी होता है, सात कमिश्नरी है यूपी में टोटल, वो कौन सा होता है बेटा आपका? आईजीपी होता है, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। तो यहां बच्चों ये तलवार क्रॉस का निशान और एक स्टार होता है इसके पास। Additional director general of police जिसे एडीजी कहा जाता है, बच्चों इसके पास अशोक स्तंभ होता है और तलवार होती है ये इसके। और बच्चों ये भी आपके आईपीएस ऑफिसर होते हैं जो प्रमोशन के बाद बनते हैं। और दसवीं रैंक जो कि पुलिस के अंदर सबसे ऊंची रैंक होती है, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, जिसे हम डीजीपी पुलिस महानिदेशक कहते हैं, तो राज्य के अंदर सबसे बड़ा पद होता है बच्चों इसका। तो उसका भी लगभग इसी तरीके का आपका सिंबल होता है, यानी कि जैसा कि एडीजी का होता है, लेकिन इसके यहां आगे भी कुछ फीत वगैरह लग जाती हैं, वो अलग होता है थोड़ा सा। तो ये यूपी के अंदर बेटा सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी कौन सा होता है, यानी कि उत्तर प्रदेश का राज्य का सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी डीजीपी होता है, सबसे बड़ा, ठीक है जी। और अगर आपसे पूछे बच्चों कमिश्नरी के अंदर जो होता है, कमिश्नरी के अंदर वो आईजी होता है, ठीक है ना, जिसे आईजीपी भी बोल देते हैं, तो याद रखिएगा। और जिले के अंदर होते हैं एसपी, छोटा जिला एसपी, बड़ा जिला एसएसपी, ठीक है ना। तो एसपी जिले का सबसे ऊंचा पुलिस अधिकारी होता है। यह प्रश्न यूपी पुलिस में अब के ही बना था। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे वर्तमान उत्तर प्रदेश के बच्चों, वर्तमान उत्तर प्रदेश के डीजीपी कौन है, ये कमेंट में आपका जवाब आना चाहिए। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। कैसा लगा सेशन जरूर बताइएगा, उम्मीद है काफी कुछ इसमें सीखने को आपको मिला होगा। मिलते हैं आगे अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। Love you, take care, bye bye बच्चों।